हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है how to speed up your WordPress website. दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताना चाह रहा हूँ कि आप कैसे अपने WordPress Website की स्पीड को इंक्रीज कर सकते हैं बहुत ही इजीली कुछ प्लगइन्स का यूज करके। और साथ में अगर आप एक ऐसी वेब होस्टिंग परचेस करते हैं जिससे आपको बहुत कमाल की स्पीड देखने को मिले तो वो भी आपके स्पीड को इंक्रीज करने का एक फैक्टर हो सकता है। और वही वेब होस्टिंग का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, जिस लिंक के थ्रू आपको एक डिस्काउंट भी मिलेगा, जहां पे आपको हमारे लिंक के थ्रू 65 प्लस 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट देखने को मिलेगा, जहां पे 65 का जो डिस्काउंट है वो कंपनी दे रही है और 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको हमारे लिंक के थ्रू मिलेगा। तो बहुत ही बढ़िया मौका है, आप उसका फायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करें, जल्दी करें चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो पर नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। ओके गाइस, तो अब हम आ गए हमारे लैपटॉप स्क्रीन में और आज के इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं how to speed up your WordPress website. तो दोस्तों आज की वीडियो में हम यहाँ पर देखेंगे कि हमारे जो WordPress Website है, जो हम एक WordPress Website बिल्ड करते हैं, उसकी स्पीड अगर कम आ रही है, ठीक है, हमें ये लगता है कि लोड होने में ज्यादा टाइम ले रहा है हमारे साइट, तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पर हमें आ, कुछ प्लगइन्स और कुछ और भी चीजों की रिक्वायरमेंट है, वो मैं आपको बताऊंगा। और कौन-कौन से प्लगइन आपको रखना चाहिए, कौन-कौन से प्लगइन्स का कॉम्बिनेशन आपको रखना चाहिए, ठीक है, और ज्यादा प्लगइन्स रखने से क्या दिक्कत आती है, ये सब चीजें मैं आपको बताऊंगा। तो उसके बाद आपको ये वीडियो खत्म होते होते आपको क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से ये चीजें की जाती है। ओके, तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर सब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर रहता है कि आप जब अपना होस्टिंग खरीदते हो, ठीक है, तो होस्टिंग खरीदते वक्त आपको ये देखना चाहिए कि आपकी जो वेब होस्टिंग है उसमें आपको जो है उसका अप टाइम कितना रहता है। हालांकि अप टाइम का स्पीड से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन आपको ओवरऑल बिजनेस का अप टाइम से बहुत बड़ा लेना देना रहता है। अप टाइम के बिना किसी भी चीज का कोई मतलब नहीं रहता है। इसके अलावा आपके वेबसाइट की जो स्पीड रहती है वो बहुत ही ज्यादा डिपेंड करती है आपके होस्टिंग के रैम पर, ठीक है, core CPU, input output process, back end की जो स्पीड रहती है वो अलग रहता है, फ्रंट एंड की जो स्पीड रहती है वो अलग रहता है। और आपके जो होस्टिंग का के साथ अगर आपको सीडीएन भी मिल जाता है तो इससे आपके अलग-अलग यूजर को अलग-अलग स्पीड देखने को मिलेगी। यानी कि देखिए एक क्या होता है कि हमारा सर्वर जो होता है कहीं दूर रखा होता है, मतलब मान लो कि आप इंडिया में बैठे हो और आपने सर्वर मान लो इंडिया का नहीं लिया, यूएस का लिया, और मान लो कि अगर आपने इंडिया का भी लिया होगा तो मान लो कि आप बैठे हो दिल्ली में, आपने सर्वर ले रखा है, आ, दिल्ली में ही पड़ा हुआ कोई आपने सर्वर ले लिया, या फिर आपने बैंगलोर का कोई सर्वर ले लिया, ठीक है, बैंगलोर में रखा हुआ एक सर्वर आपने ले लिया। अब मान लो कि बैंगलोर तो है साउथ में, अब मान लो कि कश्मीर में या फिर हिमाचल में या फिर मान लो राजस्थान में या कहीं पर भी बैठे हुए किसी ने भी आपकी वेबसाइट पर एंटर होने की कोशिश की, तो वो आपका वेबसाइट का यूआरएल डालेगा, यूआरएल डालने पर रिक्वेस्ट जाएगी बैंगलोर में, क्यों? क्योंकि सर्वर तो बैंगलोर में है ना, तो बैंगलोर तक जाके वापस राजस्थान तक या फिर वापस हिमाचल तक उसका आएगा। हालांकि सारा काम जो होता है सेकंड्स में या मिनी सेकंड्स में होता है, ठीक है, लेकिन फिर भी दूर जाने में जितना टाइम लगता है उतना पास में तो नहीं लगता ना। तो ऐसे में हमारे होस्टिंग में सीडीएन का होना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि सीडीएन क्या करता है, आपका यूजर जहां भी बैठ के आपकी वेबसाइट को चला रहा है, मान लो हिमाचल में बैठ के चला रहा है कोई यूजर, पचास जने हिमाचल में बैठ के चला रहे हैं, सौ जने कश्मीर में बैठ के चला रहे हैं, सौ जने राजस्थान में बैठ के चला रहे हैं, हजार जने पंजाब में बैठ के चला रहे हैं, ठीक है। तो इन सब का जो स्पीड रहेगा वो अलग अलग रहेगा सीडीएन की केस में। अब ये कैसे होगा कि मान लो कि आ, कोई बंदा बैठा है राजस्थान में, ठीक है, और सर्वर है बैंगलोर में, तो आपके सर्वर पर आपके वेबसाइट तो स्टोर्ड रहती है, लेकिन इसके अलावा सीडीएन ये करेगा कि मान लो राजस्थान में बैठे हुआ बंदा है वो आपके वेबसाइट पर लोड करेगा, तो राजस्थान में के सबसे पास के लोकेशन में जहां भी एक डाटा सेंटर है वहां भी एक सर्वर तो होगा ही, उस सर्वर में भी आपके साइट की एक कॉपी रखी जाएगी। अब जब राजस्थान में बैठा हुआ बंदा सर्च करेगा, आपकी वेबसाइट को ओपन करने की कोशिश करेगा, तो रिक्वेस्ट बैंगलोर नहीं जाएगा। राजस्थान में सबसे नजदीकी कहां सर्वर, मान लो गुजरात में कोई सर्वर पड़ा हुआ है, उस सर्वर में भी आपकी कॉपी पड़ी हुई है, तो वहां सीधे गुजरात तक जाना, राजस्थान और गुजरात के बीच में ज्यादा दूरी नहीं है, है ना, तो बहुत पास है, तो वहां पर स्पीड काफी बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि टाइम कम लग रहा है, रिक्वेस्ट को जाने में टाइम कम लग रहा है और आउटपुट को आने में भी टाइम कम लग रहा है, क्योंकि डिस्टेंस कम है ना, तो जाने और आने में भी टाइम कम लगेगा। तो वो कुछ मिनी सेकेंड्स का भी फर्क जो होता है वो बहुत बड़ा फर्क होता है गूगल की नजर में। तो लोडिंग स्पीड जो है वो बढ़ जाएगी और लोडिंग टाइम जो है वो कम हो जाएगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि आपकी वेबसाइट का ओवरऑल परफॉर्मेंस जो है वो इंक्रीज हो जाता है। तो आपकी जो होस्टिंग है वो अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। और ये सब चीजें आपको प्रोवाइड करवाता है Bluehost, और Bluehost का एक Dicount Link है हमारे पास जो कि आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। 65% का डिस्काउंट आपको कंपनी दे रही है और एक्स्ट्रा 10% का डिस्काउंट आपको हमारे लिंक के थ्रू मिलेगा। तो आप यहां से जाके Bluehost परचेस कर सकते हो। यहां पर आपको मिलेगा क्लाउडफ्लेयर का प्रीमियम सीडीएन, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट। <laughs> ये चीज बताना बहुत जरूरी है क्योंकि फ्री में प्रोवाइड करवाते हैं। और एसएसएल सर्टिफिकेट आपको फ्री में मिलता है, डोमेन आपको फ्री में मिल जाता है, ईमेल मार्केटिंग टूल फ्री में मिल जाता है, एसईओ टूल आपको फ्री में मिल जाता है, ठीक है। इसके अलावा आपको थीम्स और ऐसी सब बहुत सारी चीजें आपको मिल जाती है। और जो कुछ भी आप परचेस करना चाहते हैं, WordPress hosting, manage WordPress hosting, WooCommerce hosting, shared hosting, dedicated hosting, VPS hosting, आपको अगर आप एसईओ सर्विसेज भी चाहिए तो वो भी आपको यहाँ मिल जाएगा। तो सब कुछ एक जगह पे आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से एक बहुत ही बढ़िया होस्टिंग है। और जैसा कि अगर आपने मेरे पुराने वीडियोस अगर देखे होंगे तो आपको क्लियर पता होगा कि मेरे 95 होस्टिंग चल रहे हैं Bluehost के साथ, ठीक है, जिसमें से कम से कम 15-20 होस्टिंग तो मैंने इसलिए लिया है ताकि मैं वीडियो बना पाऊं। तो अब यहां पर आप देख सकते हो कि ये जो वीडियो है, अगर आपको मान लो कि होस्टिंग अभी परचेस करना नहीं आता, पहली बार आप कर रहे हैं, तो आपको यूट्यूब पे आपको सर्च करना है Bluehost होस्टिंग, और ये जो वीडियो है, ये आपको जो फर्स्ट नंबर पे जो ऑरेंज कलर का वीडियो आप देख रहे हो जिसपे 11000 व्यू है, इस वीडियो में मैंने आपको पूरा बता रखा है कि आपको कैसे होस्टिंग परचेस करना है, एसएसएल सर्टिफिकेट, आपको सीडीएन और सारा सब कुछ बता रखा है मैंने कि कैसे WordPress को इंस्टॉल करना है, कैसे थीम इंस्टॉल करना है, एसएसएल सर्टिफिकेट एक्टिवेट करना, सब कुछ इस वीडियो में बना रखा है।
अब एक और वीडियो है, अगर आप ये सर्च करोगे यूट्यूब पे आके WordPress tutorial for beginners DMarketing Wall, ये जो है, ये मैंने जो लिखा है, अगर आप सर्च करते हो तो आपको ये वीडियो देखने को मिलेगा, जो कि मेरा एक वीडियो है जो चार घंटे का बना है, तीन घंटे सैंतालीस मिनट का ये वीडियो है। कंप्लीट मैंने यहाँ पर होस्टिंग परचेस करके दिखाया Bluehost से, डोमेन फ्री जो भी फ्री डोमेन जो मिलता है वो सारा कुछ, ऐसा सर्टिफिकेट एक्टिवेट करना, WordPress इंस्टॉल करना, और पूरा का पूरा WordPress सिखाया मैंने इसमें। अगर आपको WordPress नहीं आता अभी तक तो आप सीख सकते हो, या फिर अगर आपको WordPress में कोई एक पर्टिकुलर चीज नहीं आती तो उसके लिए मैंने टाइम स्टैम्प्स लगा रखा है। हर टाइम पे पर्टिकुलर टाइम पे जाके आप जो चीज सीखना चाहते हो आपको डायरेक्टली वो चीज आप सीख सकते हो, ठीक है। तो सारा मतलब सारी सुविधाएं इस वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगी, तो आप इजीली कर सकते हो। मैं कोशिश करूंगा कि इस वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दो, और इनकेस अगर मैं भूल जाता हूं तो आपको यूट्यूब पे आके ये सर्च करना है और आपको ये वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो मेन जो हमारा पहला पहला जो टारगेट था हमारा वो है होस्टिंग। होस्टिंग अगर अच्छी हो तो मान लो कि आपका फिफ्टी परसेंट काम हो गया, ठीक है। बाकी फिफ्टी परसेंट काम कैसे करते हैं वो हम आगे बात करेंगे। चलिए अब सबसे पहले हम बात करेंगे एक प्लगइन का, जो कि है E triple W image optimizer, ठीक है। अब ये प्लगइन जो है इसका फुल फॉर्म है एग्जैक्टली ट्रिपल डब्ल्यू मतलब वर्ल्ड वाइड वेब। अब इमेज ऑप्टिमाइजर से आप क्लियरली ये तो समझ गए होंगे कि इमेज को ऑप्टिमाइज करता है, ठीक है। अब इमेज को ऑप्टिमाइज करता है, ये तो अच्छी बात है कि करता है, और हमारा बिना किसी मेहनत के आप कोई भी इमेज अपलोड करोगे उसको ये ऑप्टिमाइज कर देगा, ठीक है। आपको कुछ करना नहीं पड़ेगा, ये ऑटोमेटिकली ऑप्टिमाइज करेगा। लेकिन गाइस मैं आपको एक और चीज सजेस्ट करूंगा, जब भी आप अपना इमेज अपलोड करते हो अपनी साइट पे, कोशिश करना कि जितना आपको रेजोल्यूशन चाहिए, मतलब जो आपकी साइज, मान लो कि one two eight zero into seven twenty, अगर आपको ये साइज चाहिए अपनी वेबसाइट के लिए तो आप इसी साइज की इमेजेस को जो है वो अपलोड करो उसमें, ठीक है। आप उससे ज्यादा का अपलोड करने की कोशिश मत करो। आप ये मत देखो कि फोर के इमेजेस मतलब चार हजार के रेजोल्यूशन, चार हजार का आपको चार हजार बाई तीन हजार या चार हजार बाई दो हजार या चार हजार बाई एक हजार नौ सौ, मतलब इस रेजोल्यूशन का आप अपलोड करोगे तब भी वो कंप्रेस तो कर लेगा। लेकिन आप ये देखो कि जितनी रिक्वायरमेंट है ना आपको उतना ही करो। अगर बारह सौ अस्सी इंटू सेवन ट्वेंटी से आपको अगर काम हो जाता है तो वो कर लो, या फिर आप मान लो कि आपको one zero eight zero into one nine eight zero into one zero eight zero P में आपको चाहिए, ठीक है, तो वो कर लो आप, वो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मतलब आपकी जितनी रिक्वायरमेंट है उतनी ही करो, उससे ज्यादा की अगर आप रेजोल्यूशन रखोगे अपने इमेज का तो वहां दिक्कत आएगी। क्वालिटी को कम नहीं करता ये जो है, इमेज को कंप्रेस करता है, इमेज की क्वालिटी को कम नहीं करता है ये, ठीक है। तो इसलिए जितना साइज है वही रखो। और दूसरी चीज जो है, इमेज को पहले एक बार आप खुद कंप्रेस कर लो, ठीक है, उसके बाद और ज्यादा कंप्रेस करने के लिए इस प्लगइन को काम दो। आप बिना कंप्रेस करके डालोगे तो ये प्लगइन उतना ऑप्टिमाइज नहीं कर पाएगा जितना आप कंप्रेस करने के बाद ऑप्टिमाइज ये इमेज कर, इमेज करेगा। तो कैसे कर सकते हो आप, उसके लिए आपको करना है टाइनी पीएनजी, ये एक वेबसाइट है, आप इस वेबसाइट का यूज कर सकते हो। इस वेबसाइट में ले जाके आप अपने इमेजेस को डालो, वो उस इमेज का साइज को कम कर देगा, और कम किए हुए साइज की इमेज को आप अपलोड करो और फिर ये प्लगइन अपना काम करेगा, ये इसको और ज्यादा कंप्रेस करेगा, ठीक है, क्वालिटी को खराब किए बिना। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है अपने साइट की स्पीड को बढ़ाने के लिए, क्योंकि इमेज को लोड करना जो है थोड़ा सा डिफिकल्ट काम होता है कंपेयर टू टेक्स्ट, ठीक है, तो उसमें ज्यादा टाइम लगता है। अगर आप, आपने अगर इमेज को इतना अच्छा खासा कंप्रेस कर दिया ना तो टेक्स्ट के साथ साथ ही लोड हो जाएगा, ठीक है। टू टाइम्स कंप्रेशन होगा, एक तो आप खुद मैनुअली करोगे और दूसरा जो है वो प्लगइन करेगा, ठीक है। अगर आप इतना कर देते हो तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस हो जाएगी, ठीक है। लेकिन आपको लगता है कि आपके पास इतना टाइम नहीं है तो आप डायरेक्टली अपलोड करो, ये प्लगइन भी काम कर देता है, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट प्लगइन की तरफ। दूसरा है W three total cache. अब गाइस W three total cache एक कैशे प्लगइन है, नाम से तो आप समझ ही गए होंगे, क्योंकि ये पेज के कैशे को जो है वो पर्ज करता है, यानी कि क्लियर करता है। इससे क्या होगा, आपकी स्पीड काफी अच्छी रहती है। कैशे क्या है कि एक तरह का क्या स्टोरेज होता है जो कि कंज्यूम करके रखता है। कैशे स्टोर होने की वजह से आपका सर्वर पे एक, एक तरह का मतलब यूँ मान के चलो कि थोड़ा कचरा भर रहा है, ठीक है, जिसकी आपको एक्चुअल में रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो उस कैशे को क्लियर करते हुए चलना है। उस कैशे को क्लियर करने के लिए आपको इस प्लगइन की जरूरत पड़ेगी, तो आप इसका यूज करके कर सकते हो। अगर आपका होस्टिंग Bluehost के साथ है तो Bluehost तो आपको ऑटोमेटिकली एक कैशे प्लगइन दे देता है। Bluehost का खुद का प्लगइन है, वो आपको इंस्टॉल किया हुआ मिलेगा, वो ऑटोमेटिकली आपका कैशे का काम कर देगा। तो वो चीज भी आपको एक एडवांटेज Bluehost में देखने को मिलेगा, ठीक है। और साथ में डेली वेबसाइट बैकअप ये सब कुछ आपको मिलेगा। तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करता हूँ, मैं खुद भी यही यूज करता हूँ, ठीक है। आने वाले कुछ दिनों में मैं एक और होस्टिंग परचेस करके आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो वो कैसे करते हैं, क्योंकि जो पुराने वीडियोस है वो पुराने हो चुके हैं, अब नए वीडियोस बनाने की रिक्वायरमेंट है, तो मैं होस्टिंग आपको परचेस करके भी दिखाने वाला हूँ। तो इन सब होस्टिंग का मैं कहीं ना कहीं जाके यूज करता हूँ, तो इसलिए, और मेरे क्लाइंट्स के लिए भी परचेस, सेवेंटी फाइव वेबसाइट जो है वो मेरे नहीं है, वो मेरे क्लाइंट्स के लिए मैंने परचेस की है, ठीक है। बाकी बचे हुए ट्वेंटी वेबसाइट जो है वो मेरे हैं, तो वो मैं यूज करता हूँ। तो कुल मिला के बात यह है कि होस्टिंग अगर आपका आधा काम कर देता है ना, तो उसके बाद आपको इतना ज्यादा एफर्ट नहीं लगाना पड़ता है। अब W three total cache actual में करता ही है कि कैशे को तो क्लियर करता ही है, आपकी वेबसाइट का जो एसईओ है उसको भी सही करता है, कोर वेब वाइटल्स, कुछ ऐसी चीजें होती है जो आपके साइट की जो आपको दिखाई नहीं देती है लेकिन होती है, ठीक है, उन सब चीजों को जो है ये ऑप्टिमाइज करता है। जैसे कि आ, कुछ हद तक, मैं ये नहीं कहता हूं कि कोर वेब वाइटल्स के लिए ये पर, बिल्कुल परफेक्ट प्लगइन है, ये तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन कैशे के लिए बिल्कुल परफेक्ट प्लगइन है। कोर वेब वाइटल्स मतलब मान लो कि आपके एचटीएमएल है, सीएसएस है, जावास्क्रिप्ट वगैरह होती है हमारे साइट में, ये सारे कोड होते हैं, इन कोड को मिनिफाई करने का काम होता है, तो वो भी कुछ हद तक ये प्लगइन कर देता है और पूरा आपकी वेबसाइट का जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है उसको ये इंप्रूव करता है ये प्लगइन। साथ में अगर आपके पास कोई सीडीएन है तो उसका इंटीग्रेशन भी ये आसान कर देता है, उसके इंटीग्रेशन में भी ये हेल्प करता है, ठीक है।
जैसे कि सीडीएन की मैंने एक बात की, Bluehost आपको क्लाउडफ्लेयर सीडीएन प्रोवाइड करवाता है, तो इस प्लगइन, ये अगर ये वाला प्लगइन अगर आप यूज करोगे तो उसका इंटीग्रेशन इसके थ्रू आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये एक बहुत ही काम का प्लगइन है, आप इसका यूज कर सकते हो। तो ये करना चाहिए, एक कैशे प्लगइन तो आपकी साइट पे होना ही चाहिए, ठीक है। इमेज ऑप्टिमाइजर के बारे में हम आगे बात करेंगे अभी, ठीक है, आपको जो पसंद आता है आप उसे सेलेक्ट कर सकते हो। अब आ जाते हैं अगले इमेज ऑप्टिमाइजेशन प्लगइन के बारे में बात करते हैं। ये भी इमेज का ही काम करता है, लेकिन ये इमेज को ऑप्टिमाइज नहीं करता है, ये इमेज को ऑप्टिमाइज नहीं करता। ये क्या करता है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। At the end of the day हमें चाहिए क्या है, हम ये चाहते हैं कि गूगल पे हमारी साइट रैंक हो, है ना। और गूगल पे हमारी साइट को रैंक करने के लिए पेज स्पीड चाहिए, पेज की स्पीड अच्छी होनी चाहिए, जल्दी से हमारी साइट लोड होनी चाहिए, ठीक है। जब हमारी साइट जल्दी से लोड होगी उस तो उस साइट पे लोग ज्यादा देर तक रहेंगे। जब लोग ज्यादा देर तक रहेंगे तो यूजर इंटरेक्शन जो होगा वो अच्छा होगा। तो यूजर इंटरेक्शन को देखते हुए बाउंस रेट कम होता है। बाउंस रेट मतलब जो लोग अगर जल्दी आ, आ, आके जल्दी से निकल गए तो बाउंस रेट बढ़ता है, और जिस साइट का बाउंस रेट बढ़ता है उसको गूगल रैंक नहीं करता है, ठीक है। तो जितना ज्यादा देर तक लोग रहेंगे उतना कम बाउंस रेट रहेगा, ठीक है। और जितना कम बाउंस रेट रहेगा उतना गूगल इसको रैंक हाई, हाई रैंक करेगा, अच्छा रैंक करेगा, ठीक है। तो बाउंस रेट के को कम करने के लिए क्या चाहिए, लोगों का ज्यादा देर तक हमारी साइट पे रहना जरूरी है। तो लोग ज्यादा देर तक हमारी साइट पे कब रहेंगे, एक तो हमारा कंटेंट कंटेंट जो है वो अच्छा होना चाहिए, ठीक है, वो एक अलग बात है, वो तो सबको अच्छा रखना पड़ता है, लेकिन हमारा पेज जल्दी लोड होना चाहिए। अब इस प्लगइन के वजह से क्या होता है कि आपका जो पेज है with in no time load हो जाएगा। मतलब जैसे ही कोई बंदा आपके उस पेज, किसी भी पेज पे क्लिक करेगा, आपके किसी भी लिंक पे क्लिक करेगा आपके साइट पे, फटाक से पेज लोड हो जाएगा। मतलब दिखाई तक नहीं देगा पेज लोड होते हुए, जल्दी से लोड हो जाएगा। लेकिन ये प्लगइन क्या करेगा, आपके इमेजेस को बाद में लोड करेगा। पेज तो लोड हो गया ना एक बार, अब लोग जो है टेक्स्ट को पढ़ सकते हैं, उसमें जो टेक्स्ट लिखा हुआ है उसको पढ़ सकते हैं। गूगल के नजर में क्या हुआ, पेज लोड हो चुका है। यूजर के नजर में क्या हुआ, पेज लोड हो चुका है, ठीक है। तो दोनों के नजर में पेज लोड हो चुका है, आपका एसईओ का काम हो गया। मतलब आपका पेज को अब कोई दिक्कत आएगी नहीं, आपका गूगल जो है, गूगल जो है आपके साइट को रैंक करेगा, क्योंकि पेज तो लोड हो चुका है जल्दी, ठीक है। अब यूजर जैसे जैसे स्क्रॉल करेगा वैसे वैसे इमेज को लोड करता जाएगा। जैसे यहां मान लो कि अभी जैसे हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल यहाँ पे लिखा हुआ है, अब इसके नीचे अगर एक इमेज होती, जैसे ही मैं यहाँ पे स्क्रॉल करता ये इमेज लोड हो जाता। नीचे और पांच छह इमेजेस है लेकिन अभी लोड नहीं हुआ, जैसे स्क्रॉल होगा ना, जैसे जैसे स्क्रॉल करके मैं उस पोजीशन पे पहुंचूंगा वो इमेज लोड हो जाएगी। अब स्क्रॉल करके नीचे पहुंचा, इमेज लोड हो जाएगी, स्क्रॉल करके नीचे, ऐसी इस तरीके से इमेज जो है वो लोड होती जाएगी। सारा का सारा इमेज लोड होने तक पेज के टेक्स्ट को लोड होने में टाइम नहीं लगेगा। पेज का टेक्स्ट एक बिना कोई टाइम लिए ऑटोमेटिकली लोड हो जाएगा क्लिक करते ही, ठीक है। पेज पूरा लोड हो चुका है। ये ऊपर जो घूमता रहता है ना, हम किसी चीज पे क्लिक करते हैं तो क्या होता है, जैसे मान लो कि इसमें मैंने क्लिक किया, ठीक है, सॉरी, um, इस पे ये, ठीक है। अब जैसे मान लो my favourite से मैं क्लिक कर दिया, देखिए आप ऊपर देखो यहाँ पे पेज लोड हो रहा है ना, तो ये लोड जो है वो नो टाइम में हो जाएगा। तो गूगल के नजर में स्पीड अच्छी है, है ना। बाद में इमेजेस को वो ऑटोमेटिकली लोड करता रहेगा, जिसका किसी का किसी को लेना देना नहीं है, गूगल से उस चीज का कोई लेना देना नहीं है। लोग जो एक स्क्रॉल करेंगे उनको वो इमेज दिखेगी, जो इमेज लोगों के सामने है ही नहीं उसको लोड पहले करने का क्या मतलब, जैसे ही लोड लोगों के सामने इमेज आएगी तब लोड कर देते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यूजर इंटरेक्शन भी अच्छा बना रहता है। तो अब आपको क्या करना है यहाँ पे कि आपको ये देखना है कि ये वाला आपके लिए अच्छा है या फिर ये वाला आपके लिए अच्छा है, ठीक है। अगर आप इस प्लगइन का यूज करते हो तब तो आपको इमेज को मैनुअली अगर आप कंप्रेस करके डालते हो तो अच्छी बात है, नहीं भी करते हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। ये लेजी लोड वाला प्लगइन तो आराम से लोड करेगा आपकी इमेज को, ठीक है। जैसे ही स्क्रॉल होगा तब लोड करेगा, उसके बाद अच्छा खासा टाइम लेके वो लोड कर देगा, ठीक है। आपका पेज तो लोड हो चुका है ना, तो पेज लोडिंग स्पीड तो हाई हो ही गई है, तो ये चीज भी आप कर सकते हो, ठीक है। आप चलते हैं अगले प्लगइन की तरफ जो कि है ऑटो ऑप्टिमाइज। अब गाइज ऑटो ऑप्टिमाइज प्लगइन जो है ये करता है, इसका जो मेन काम ये है कि ये आपके साइट पे जितना भी कोड है, मान लो कि एचटीएमएल कोड है, सीएसएस कोड है, जावास्क्रिप्ट का कोड है, ठीक है, और जेक्वेरी, ऐसे बहुत सारे कोड्स रहते हैं, ठीक है। अब इन सारे कोड्स को क्या करेगा, ये मिनिफाई कर देगा। मिनिफाई मतलब मान लो कि आपका जो कोड है, मान लो कुछ एक या दो एमबी का कोड होगा, वो आपके पेज उसको मिनिफाई करके कुछ दस या बीस केबी का कोड बना देगा, ठीक है। बीस एमबी मतलब आप शायद समझते होंगे, बीस एमबी मतलब कितना, बीस हजार केबी होता है, बीस हजार केबी मतलब बीस एमबी होता है। तो उस चीज को सिर्फ बीस केबी में भर देगा, काम वैसा ही करेगा लेकिन कंप्रेस करके मिनिफाई करके उसको इस तरीके से कर देगा कि वो आपके साइट का लोड नहीं लेगा, ठीक है। आपके साइट बिल्कुल लोड नहीं आएगा आपके साइट पे, तो जल्दी लोड हो जाता है। तो ये जो काम है ये कर देता है, ठीक है। अब इसके अलावा यहाँ पे और भी बहुत सारे काम है, जैसे कि ये करता है ऑप्टिमाइज कर देता है, लेजी लोड करता है, ठीक है। लेजी लोड का काम भी ये कर देता है, लेकिन मैं ये नहीं कहूंगा कि ये लेजी लोड के लिए परफेक्ट है, मैं ये नहीं कहूंगा। गूगल फॉन्ट्स को ऑप्टिमाइज कर देता है, जावास्क्रिप्ट को ऑप्टिमाइज कर देता है, ये सारी चीजें तो करेगा, लेकिन लेजी लोड के लिए जो सबसे बढ़िया प्लगइन है वो ये है, ठीक है। तो मैं ये सजेस्ट करूंगा कि आप लेजी लोड अगर यूज करते हो तो साथ में आपको ऑटो ऑप्टिमाइज यूज करना है, ठीक है। अगर आप ये वाला चीज यूज करते हो तो ऑटो ऑप्टिमाइज की शायद आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये जो चीज है ये सब कुछ करता है। ये वाला प्लगइन जो है ई ट्रिपल डब्ल्यू, ये आपके जो एच टी एम एल और सी एस एस के कोड है ना उनको भी ये मिनिफाई करता है, ठीक है। ये वो भी काम करता है, लेकिन ये उस काम में परफेक्ट नहीं है, पर ये करता है, ठीक है। तो उस केस में आपको मैं कहूंगा या तो आप ई ट्रिपल डब्ल्यू और ऑटो ऑप्टिमाइज का यूज करो, या फिर आप लेजी लोड या फिर ऑटो ऑप्टिमाइज का यूज करो। इन दोनों में से आपके पास ऑप्शन है। कैशे का तो आपको करना ही करना है, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट प्लगइन पर जो कि है डब्ल्यूपी डिसेबल। अब गाइस इस प्लगइन के बारे में मैं आपको ये प्लगइन सजेस्ट तो कर रहा हूं, लेकिन मैं आपको इस चीज की सच्चाई भी बताऊंगा।
ये प्लगइन का कोई अपडेट नहीं आया है पिछले तीन साल से, ठीक है, कोई अपडेट नहीं आया है। आप जो है आपके साइट पे इसको इंस्टॉल करके देखो, अगर ये काम करता है तो आप इसको यूज करो, क्योंकि पहले काम करता था, आज की डेट में मेरे लिए तो काम कर रहा है, ठीक है। तो इसलिए मैं क्या हूं, इसलिए मैं इसको बता रहा हूं कि मेरे लिए काम कर रहा है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। आपके पीएचपी का कौन सा वर्जन होगा ये आपको पता होगा, तो उस हिसाब से आप इसको इंस्टॉल करके देखो, अगर आपके लिए सही काम करता है तो आप इसको रख सकते हो, अगर आपके लिए सही काम नहीं करता तो अनइंस्टॉल कर देना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लेकिन करता क्या है ये मैं आपको बताता हूँ। देखिए आपकी साइट पे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, साइट पे बताने के अलावा आपके घर में बहुत सारी ऐसी चीजें होंगी जो बहुत टाइम से एक जगह पड़ी हुई है, आप उसका यूज नहीं कर रहे हो, लेकिन आपके घर में जगह गिर रही है <laughs> है ना। तो आ, लेकिन अब ये क्या करेगा, यहाँ पर डब्ल्यूपी डिसेबल क्या करेगा, जो चीजें आपकी साइट पे बहुत टाइम से पड़ी हुई है, आपका रैम कंज्यूम कर रही है, बिना बात के रैम कंज्यूम कर रही है, ठीक है, कोई काम नहीं है उस चीज का, आपने उसको यूज किया ही नहीं कितने टाइम से, आपने एक दो साल तक उस चीज का यूज नहीं किया है, फिर चार पांच महीने तक आपने उसका यूज ही किया, यूज नहीं किया, जब से आपने होस्टिंग लिया है, है तो सही आपके साइट में, लेकिन आप उसका यूज कर ही नहीं रहे हो, तो ऐसी चीजों को ये डिसेबल कर देगा। मतलब ऐसी चीजें रन नहीं होंगी। फिर अगर वो रन नहीं होंगी तो क्या होगा, आपका रैम कंज्यूम नहीं करेगा, रैम कंज्यूम नहीं करेगा तो क्या होगा, रैम में खाली जगह बचेगी, और जैसे रैम में खाली जगह बचेगी तो वो दूसरे काम की चीजों के लिए काम आएगी, तो वैसे आपकी स्पीड, वेबसाइट की जो स्पीड है वो इंक्रीज हो जाएगी। तो ये काम करता है। ये बहुत ही सिंपल सा प्लगइन है, ये ना मतलब आपके, आपको सिर्फ इंस्टॉल करके रखना, कुछ नहीं करना, ये अपना आप अपना काम करता रहेगा, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। डब्ल्यू इसमें सिर्फ आपको एक ही प्लगइन है जिसमें आपको खुद कुछ करना पड़ेगा, वो है डब्ल्यू थ्री टोटल कैश है। कैश आपको खुद से मैनुअली क्लियर करना पड़ेगा, ठीक है। बाकी सारा काम जो है, बाकी सारे जो प्लगइन्स है वो ऑटोमेटिकली काम करते हैं, ठीक है। तो ये थी हमारे प्लगइन्स की लिस्ट जो कि आपको अपने साइट पे रखना ही रखना है। मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करूंगा कि आप यहाँ पे तीन प्लगइन को तो जरूर अपने साइट पे रखें। एक तो है डब्ल्यू थ्री टोटल कैश है, जिसको हम अवॉइड कर ही नहीं सकते किसी भी हालत में। दूसरा मैं कहूंगा ए थ्री लेजी लोड, ये बहुत अच्छा प्लगइन है क्योंकि मैं ए थ्री लेजी लोड को ज्यादा पसंद करूंगा क्योंकि ये मेरी मेहनत को ज्यादा कम कर देता है, ठीक है, मेरे मेहनत को कम कर देता है क्योंकि मुझे दो दो बार ऑप्टिमाइज करने का इन सब चीजों की, हालांकि मैं फिर भी ऑप्टिमाइज करूंगा टाइनी पीएनजी से। जो मैनुअल काम है ये आपको हमेशा करना चाहिए जिंदगी में, क्योंकि ये ऐसा काम है ना जो आप जब तक करते रहोगे ना तब तक आपको आलस नहीं आएगा। अगर आपने एक साल के लिए काम करना छोड़ दिया ना तो दोबारा फिर आप ये काम करोगे नहीं, क्योंकि आपको लगता है यार टाइम बचा रहा था इतने टाइम से, इतने कोई नहीं किया। तो इसलिए ऐसे काम जो है मैनुअली जो आप करते हो ना उसको करते रहो, इससे क्या है ना कि आपकी एक अच्छी हैबिट बनी रहेगी, तो ये आप कर सकते हो, ठीक है। आ, तो ये एक अच्छा ऑप्शन है कि आप ये कर सकते हो। और ये करने के बाद बचा हुआ जो काम है वो लेजी लोड पे छोड़ दूंगा मैं। फिर से ये इमेज ऑप्टिमाइजर का एक और प्लगइन डाल के मैं अपने साइट पे लोड नहीं बढ़ाऊंगा, क्योंकि बहुत सारे प्लगइन यूज करना भी अच्छी बात नहीं होती है, ठीक है। तो A three lazy load, auto optimize और डब्ल्यू थ्री टोटल कैश, ये तीन प्लगइन आप रख सकते हो, ठीक है। ये मेरा सजेशन है। चौथा प्लगइन आप चाहते हो काम करता है तो डब्ल्यू पी डिसेबल आप रखो, नहीं तो मैं इसको इतना ज्यादा भी रिकमेंड नहीं करता हूं। आपके सारे काम इन तीनों प्लगइन से हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन जो बेसिक रिक्वायरमेंट है वो है होस्टिंग। होस्टिंग अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि अगर होस्टिंग में ही गड़बड़ है ना तो, तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते। मान लो कि आपका आपके बाइक, मान लो कि आप एक बाइक चला रहे हो, उसका पिक, जो पिकअप है वो मान लो 110 सीसी का, अब आप उसको भले ही हायाबुसा बना के मॉडिफाई करके हायाबुसा बना दो, पिकअप तो उतना ही है ना। <laughs> तो बाहर से चाहे आप कितना भी कुछ भी डालो, अगर उस बाइक पे पिकअप 110 सीसी का है तो आप अगर उसके ऊपर उसको मॉडिफाई बना के हायाबुसा बनाने के लिए आप उसको इतना सारा वजन डालोगे तो वैसे ही बैठ जाएगी वो, जितना पिकअप वो दे रहा है ना उतना भी नहीं देगा। तो मतलब अगर आपकी होस्टिंग ही खराब है तो आप इतने सारे प्लगइन डालोगे ना तो और आपको साइट को फायदा नहीं होगा, उल्टा नुकसान हो जाएगा, है ना। तो इसलिए आपकी होस्टिंग अच्छी होनी चाहिए और मैं आपको रेकमेंड करता हूँ Bluehost, और इसका Dicount Link भी आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ ताकि आपको डिस्काउंट मिल जाए। आ, फिलहाल डिस्काउंट है, आपको मिल जाएगा। हो सकता है अगर आप इस वीडियो को एक दो या दो साल बाद देख रहे हो तो शायद क्या पता डिस्काउंट ना हो, या फिर हो सकता है डिस्काउंट बढ़ जाए, कुछ भी हो सकता है। लेकिन Dicount Link जो है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमेशा मिलेगा, तो जो है आप उससे उसके थ्रू होस्टिंग परचेस कर सकते हो। ठीक है गाइज, तो खुद से एक बार चेक कर लेना प्लान्स वगैरह जो है। मैं आप, मैंने आपको काफी सारे, अगर आप मेरे पुराने वीडियोस को चेक करोगे चैनल पर जाके, तो मैंने आपको बताया कौन सा प्लान लेना चाहिए, कितने साल के लेना चाहिए, कौन से वेबसाइट के लिए कौन सा प्लान लेना चाहिए, ब्लॉग के लिए कौन सा लेना चाहिए, ई कॉमर्स के लिए कौन सा लेना चाहिए, सब कुछ मैंने बताया। बहुत सारे वीडियोस मैंने बना रखे हैं। आप मेरे वेब होस्टिंग वाला प्लेलिस्ट चेक करोगे ना, आपको जिंदगी में कभी होस्टिंग को लेके कोई डाउट रहेगा ही नहीं। ठीक है, तो उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होगी। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। और इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, क्योंकि इससे हमें आगे और वीडियोस बनाने की मोटिवेशन मिलती है। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, ताकि इसी तरह की वीडियोस का आपको आगे भी अपडेट्स मिलते रहे, नोटिफिकेशन आपके पास आते रहे। और जो ऑफर्स है वेब होस्टिंग पर, ईमेल मार्केटिंग टूल पर, डिजिटल मार्केटिंग टूल्स पर, जो भी ऑफर्स होते हैं, जो भी Dicount Link वगैरह जो जो मेरे पास आते हैं, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहूंगा। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, ताकि आपको भी उन सब चीजों का बेनिफिट मिलता रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो को पसंद आया होगा। पसंद वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भूलिए, इसमें आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।